N P S के नए नियम के एक बार में एक मुश्त निकल सकेगी अब N P S में जमा राशि। समस्त कर्मचारियों नागरिकों के लिए महत्वपूर्ण। सब्सक्राइब कीजिए Amazing Smriti को, बेल आइकॉन को प्रेस कीजिए लेटेस्ट एजुकेशनल इन्फॉर्मेशन प्राप्त करने के लिए। N P S rules, P F R D A ने बदले N P S के नियम, जाने नई उम्र सीमा और निकासी की guideline. N P S rules, pension fund नियामक और विकास प्राधिकरण ने हाल ही में राष्ट्रीय पेंशन योजना के नियमों और दिशानिर्देशों में कुछ बदलावों का प्रस्ताव दिया है, जो इस योजना का हिस्सा बनने की उम्मीद कर रहे वरिष्ठ नागरिकों के लिए फायदेमंद हो सकता है। राष्ट्रीय पेंशन योजना वित्त मंत्रालय के अधिकार क्षेत्र में आता है। N P S Bharat में एक स्वैच्छिक पेंशन प्रणाली है, जिसके माध्यम से वरिष्ठ नागरिक पेंशन के रूप में नियोजित बचत कर सकते हैं। नए नियमों के अनुसार N P S के लिए आवेदन करने की उम्र सीमा बढ़ा दी गई है और योजना से बाहर निकलने के नियमों में भी बदलाव किया गया है। P F R D A के नए दिशानिर्देशों के अनुसार वरिष्ठ नागरिक अब सत्तर वर्ष की आयु तक अपने N P S खाते खोल सकते हैं। N P S के नए नियम। P F R D A के संशोधनों के अनुसार N P S योजना के लिए उम्र सीमा बढ़ा दी गई है। अब वरिष्ठ नागरिक अपने N P S खाते सत्तर वर्ष की आयु तक खोल सकते हैं। पहले योजना के लिए आवेदन करने की अधिकतम आयु पैंसठ वर्ष थी। अब कोई भी भारतीय नागरिक या भारत का प्रवासी नागरिक इस योजना में निवेश कर सकता है और पचहत्तर वर्ष की आयु तक राष्ट्रीय पेंशन योजना का हिस्सा बन सकता है। हालांकि इसके लिए आवेदन के समय उनकी उम्र पैंसठ से सत्तर साल के बीच होनी चाहिए। संशोधित दिशानिर्देशों में कहा गया है कि कोई भी व्यक्ति जिसने अपना N P S खाता बंद कर दिया है, उसे एक नया खाता शुरू करने की अनुमति दी जाएगी। यदि निवेशक पैंसठ वर्ष की आयु से अधिक है, तो ऑटो चॉइस के तहत निवेश करने का निर्णय लेता है। ऐसे में अधिकतम इक्विटी शेयर केवल पंद्रह प्रतिशत होगा। इसके अलावा एक्टिव चॉइस के तहत अधिकतम इक्विटी एक्सपोजर पचास प्रतिशत होगा। P F R D A ने एग्जिट रूल्स को भी रिवाइज किया है। अब पैंसठ वर्ष की आयु के बाद N P S में शामिल होने वाले ग्राहक तीन साल बाद सामान्य निकासी ले सकेंगे। इस समय सीमा से पहले किसी भी निकासी को समय से पहले निकासी के रूप में माना जाएगा। P F R D A के दिशा निर्देशों के अनुसार N P S खाते के ग्राहक की मृत्यु होने पर योजना की पूरी राशि का भुगतान एकमुश्त किया जाएगा।